हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं parwal ki bhujiya. एक तो मज़ेदार नए तरीके से बनाएंगे, एकदम बहुत ही टेस्टी लगेगा। मसालेदार parwal ki bhujiya है ये। आप इस तरीके से बनाएंगे ना, रोटी या पराठे के साथ या फिर दाल चावल के साथ भी बहुत बहुत ही मस्त लगेगा खाने में। तो चलिए इस recipe को पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके और साथ में बेल आइकन प्रेस ज़रूर कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हमने parwal ले लिए हैं। यहाँ एक के जी से कम parwal है। तो यहाँ पर मैंने parwal को अच्छे से धो लिया था। दो तीन सब्जियाँ एक में साथ में आ गई थी तो इसलिए धूल वूल लग जाते हैं, तो पहले ही अच्छे से मैंने धो लिया। उसके बाद क्या करना है, इसका जो डार्क ग्रीन पार्ट जो होते हैं ऊपर वाला स्किन वाला, वो आपको हटाना है इस तरह से चाकू से। देखिए इस तरह से चाकू से हमने हटा लिया है। अब इसके हम डंठल थोड़े थोड़े ये होते हैं वो हम काट कर निकाल देंगे। तो दोनों तरफ के डंठल हम काट कर निकाल देंगे। उसके बाद इसे हम करेंगे बीच से कट करेंगे, दो भागों में कट कर लेते हैं। ये बहुत ही आसान और बहुत ही यूनिक तरीके से बनी एकदम लाजवाब recipe है, ट्राई कीजिएगा। ये देखिए मैंने बीच से कट कर दिया है। अब इसी तरह से ना हमें बाकी सारे parwal को इसी तरह से काट लेंगे। तो चलिए हम काट कर तैयार कर लेते हैं। और यहाँ देखिए सारे काट कर हमने इसी तरह से तैयार कर लिए हैं। अब क्या करना है, <clears throat> अब इसे ना हमें एक बॉल में पानी हमने ले लिया है, उसी पानी में हम इसे डाल देंगे। एक तो है कि फिर से धुल भी जाएगा अच्छे से, और ये इसे गीला करना ज़रूरी है, तो पानी में डुबोकर अच्छे से निकालिए, क्योंकि आप पहले भी parwal अगर पानी में मतलब कि धो धा के अच्छे से रखे हैं ना, तो आपको उस समय भिगोना ही है बनाते समय। ऐसा नहीं है कि पंद्रह बीस मिनट पहले हमने भिगो लिया, धो लिया तो फिर से ड्राई नहीं होने देना है, ठीक है। इसे parwal को इस तरह से निकालिए और प्लेट में रखते जाएंगे। आपने पहले से भी धो के रखा है तो बनाते समय ना इसे इस तरह से पानी से भिगो लीजिएगा, मेरे कहने का मतलब यही है। चलिए इस तरह से हमने सारे को निकाल दिया है। अब चलिए सारे मैंने अच्छे से धो लिए हैं। अब यहाँ एक तैयारी करना है। तो सबसे पहले तो एक प्लेट हमने ले लिया है और यहाँ पर लेंगे बेसन। तो बेसन हम नॉर्मल वाली चम्मच से ले रहे हैं, तो यहाँ हम चार चम्मच बेसन ले लेंगे और इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि आधी चम्मच हल्दी पाउडर। सारा चीज़ हमें बेसन के अनुसार ही डालना है। लाल मिर्च पाउडर लेंगे तो डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लिया है।
अब एक चम्मच गरम मसाला पाउडर लेंगे और एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर लेंगे और यहाँ पर आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर ले लेंगे। उसके बाद लेंगे एक चम्मच, नहीं सॉरी, दो चम्मच धनिया पाउडर। मतलब सूखे जो बेसिक मसाले होते हैं सारे डाल लीजिए इसमें। और उसके बाद लेंगे इसमें नमक। नमक स्वाद अनुसार ले लेंगे। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अभी गुप्त नवरात्रा है तो मैंने यहाँ पर लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। आप लहसुन जिसमें डालना चाहते हैं तो इसमें आप डाल लीजिएगा लहसुन का पेस्ट और सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा हाथों से। तो चलिए अब हमें parwal लेना है और parwal में से बीज बीज नहीं निकालना है। जैसे bharwa parwal बनाते हैं तो इसके बीज अंदर से पूरा खाली कर देते हैं, उसके बाद मसाले भरते हैं, प्याज और यही बहुत सारे तरीके से भून के बनाते हैं। तो हमने यहाँ बेसन अच्छे से लगा दिया है। इस तरह से गीले रहेंगे तभी लगेंगे अच्छे से, ठीक है, क्योंकि हमने इसमें होल नहीं किया है ना। तो बस इसी तरह से हम बाकी सारे में लगाएंगे। हल्का सा दबा देंगे, प्रेस कर देंगे, बाकी एक्स्ट्रा झाड़ लेंगे। देखिए इस तरीके से धीरे धीरे ये ना खुद ही अब्सॉर्ब कर लेगा मसाला। तो हमें सभी में इसी तरह से लगाकर तैयार कर लेना है। देखिए अच्छे से तैयार कर लिया है हमने। अब क्या करना है, चलिए पैन में सबसे पहले तेल ले लेंगे और यहाँ पर कोशिश कीजिएगा ना भारी तले का ही पैन लीजिएगा। भारी तले का पैन रहेगा ना तो अच्छे से ये bhujiya एकदम बहुत ही परफेक्ट बन, बनेगा। दो चम्मच, दो बड़ा चम्मच तेल ले लिया है। उसके बाद आधी चम्मच जीरा डाल दिया है। अब तेल को हमें ना इस तरह से फैला देना है पैन में। फ्लैट पैन में बना रहे हैं तो वो तो तेल फैला ही रहेगा, लेकिन इस तरह का डीप पैन में बना रहे हैं ना तो इस तरह से तेल को चारों तरफ से फैला दीजिएगा थोड़ा। चलिए जीरा भी अच्छे से चटक गया है हल्का, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। तो चलिए इसमें हम डाल देंगे parwal. लेकिन parwal को किस तरीके से डालना है, आपको ये साइड नीचे ही रखना है, मसाले वाले साइड इस तरह से रखना है ताकि अच्छे से मसाले सेट हो जाएं। देखिए इस तरह से रखेंगे और जैसे जैसे स्पेस मिलता जाएगा इसे थोड़ा सा खिसका खिसका कर हम इसे डालते जाएंगे। देखिए इस तरह से सारे डालते जाएं। देखिए थोड़ा सा स्पेस बनाना है और फिर से सारे डालना है। सारे इसी तरह से डालिए। जब स्पेस ना बन पाए तो थोड़े बहुत जो है ऊपर में आप parwal डाल दीजिए। अब देखिए इस तरह से हमने रख लिया है। अब थोड़ी देर के लिए इसे भूनने देंगे।
थोड़ी देर के लिए भुनने के बाद इसे हम एक बार चलाएंगे। बस हल्के हाथों से चमचे से इसे चलाना है। देखिए इस तरह से मसाला बिल्कुल भी नहीं निकलेगा इससे, बस हल्का फुल्का निकलेगा, लेकिन इसमें कोट रहेगा मसाला। देखिए इस तरह से हल्के हाथों से ही आपको चलाना है, एकदम भाजी की तरह नहीं चला देना है। देखिए इस तरह से। और इसे फिर से हमें इसी तरह से भूनना है, यानी कि थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए ना इसे आप भूनिएगा। पूरा ज़रूर देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा, तभी अच्छे से समझ में आएगा। देखिए इसी तरह से मैंने यहाँ पर तीन मिनट लगभग हो चुके हैं और इस तरह से भूनकर तैयार हुआ मसाला भी देखिए भुनने लगा है ना। तो अब हम इसमें सूखे मसाले फिर से ऊपर से डालेंगे। तो धनिया पाउडर हम दो चम्मच लेंगे। धनिया पाउडर इसमें ना बहुत कमाल का टेस्ट लाता है। और एक चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे। इसमें मसाले ज़्यादा नहीं होंगे क्योंकि parwal के अनुसार से ही मसाले parwal में गए थे। ऊपर से मसाला देना ज़रूरी है। लाल मिर्च पाउडर हमने डाला है अभी दो चम्मच। उसके बाद ले लेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो नमक ज़्यादा नहीं होगा, parwal के अनुसार से मैंने अभी डाला है। देखिए इस तरह से और चला लीजिए, हल्के हाथों से उसी तरह से चलाना है। और इसे भी ना एक दो मिनट के लिए इसी तरह से भून लेंगे। अभी मैंने मीडियम आंच ही रखा है, ठीक है। तो आँच का तो सबसे पहले बहुत ही ख्याल रखना है। देखिए कितने अच्छे से भून रहा है ना, मसाला एकदम अच्छे से लगा हुआ ही है। अब दो तीन मिनट भूनने के बाद आंच को लो करके ना इसे ढक देंगे। आंच को बिल्कुल लो कर दीजिएगा और ढक ढक करना हमें इसे पकाना है। दो तीन बार ढक कर इसे पकाइएगा क्योंकि ये मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसे सॉफ्ट होना थोड़ा बाकी है। सॉफ्ट होगा तभी तो खाने में अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर से हम ढक देते हैं और इसे फिर से ढक्कन हटाकर फिर से चला लेंगे। ये रोटी और पराठे के साथ ना बहुत ही अच्छी लगती है parwal ki bhujiya. Parwal ki bhujiya ऐसे तो सिंपल तरीके से भी बहुत ही अच्छी लगती है, लेकिन एक बार इस तरीके से मसाले वाली parwal ki bhujiya बनाकर देखिएगा, बिल्कुल यूनिक तरीका है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी आपको खाने में। तो देखिए आपको मसाला ज़्यादा ड्राई लगे ना तो आप दो तीन चम्मच पानी थोड़ा सा छींट सकते हैं, ऊपर से दो तीन चम्मच पानी का छींटा दे सकते हैं और इस तरह से वही कम आंच पर आप पका लीजिए। ये देखिए parwal बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो parwal के पकने तक आपको एकदम लो आंच पर, लो आंच करके पका लीजिएगा। देखिए बहुत ही अच्छे से, बहुत ही शानदार सा parwal बनकर तैयार हुआ है। तो अब चलिए, अब कोई मसाले इसमें नहीं डालना है, हम डाल देंगे इसमें हरा धनिया, जिससे कि स्वाद काफ़ी अच्छा होगा। और इसे भी हम मिक्स कर देंगे।
और ये बनकर पूरी तरह से रेडी हो चुका है। चलिए इसे हम सर्व करते हैं। और ये बनकर तैयार है parwal ki bhujiya. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अलग तरीके से मैंने बनाने की कोशिश की है। और हाँ, recipe पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और बाकी भी वीडियो देखिएगा। चलिए फिर मिलते हैं इसी तरह की और भी बहुत सारी recipe के साथ। Bye bye.